दोस्तों, थॉमस फेल्प ने अपने बुक हंड्रेड टू वन में बताया है कि किस तरह से कंपनी ग्रो कर सकती है। उसमें जो कुछ एक फैक्टर्स बताए हैं उसमें से एक है कि यदि वो अपने सेल्स को ग्रो कर ले और सेल्स ग्रो हो जाए without increasing the invested capital. अब इन कैपिटल को इंक्रीज़ किए बगैर यदि सेल्स कैसे हो सकता है? हो सकता है यदि उसका ऑपरेशन जो है उस वो जो ऑपरेट हो रहा हो वो फार बिलो इट्स कैपेसिटी पे रन हो रहा हो। यदि कोई फैक्ट्री है, यदि उसकी कैपेसिटी हंड्रेड की हो और वो अभी फुल Capacity Utilization जिसको कहते हैं वो यदि मान लीजिए सिक्सटी पे है और यदि वो किसी भी तरह से यदि एटी परसेंट, एटी फाइव परसेंट यदि कर लेता है तो कैपेसिटी उसकी बढ़ जाती है, प्रोडक्शन बढ़ जाती है, प्रोडक्शन बढ़ने से उसका सेल्स भी इंक्रीज हो सकता है। तो ये, और इसमें उसको कैपिटल भी इंक्रीज़ नहीं करना पड़ा है। तो यदि ये कंपनी करने में सक्सेसफुल हो जाती है तो बिना कैपिटल को इंक्रीज़ किए भी ग्रो की कर सकता है कोई भी कंपनी।